दोस्तों क्या आपका एडुकेशन वाला चैनल है अगर आप एडुकेशन से रिलेटेट कोई भी वीडियोस डालते हो तो आप विल्कुली साइड चैनल पर आए हो आज की इस वीडियो में मैं आपको कम्प्लीट डिटेल्स क्लियर करने वाला हूँ कि आपको एडुकेशन चैनल में मेट फोर किट्स होगा या नोट मेट फोर किट्स होगा तो आईए दोस्तों जानते हैं complete details इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है आकासा आप देख रहे हो कास निवाल चलिए सुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहला point आपको यह समझना है कि आप जो education वाला चैनल खोल के रखे हो और उसमें videos upload करते हो तो उसमें सबसे पहली बात यह है कि आप किस तरीकी का videos upload करते हो और कितनी class की videos upload करते हो ठीक है यहाँ पर दोस्तों बात होती है class की तो मैं आपको बता देता हूँ अगर आप जैसे कि KGP nursery यह सब के लिए videos upload करते हो तो obviously यह सारी videos बच्चे ही देखेंगे तो उसमें आपको mat for kids लगाना परेगा ही यह YouTube के तरफ से guideline से ठीक है और दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप जैसे कि 10 class से उपर या फिर graduation MBA या फिर SSC से related कोई भी आप videos डालते हो या फिर higher secondary से related ठीक है तो उसमें आपको not mat for kids होना परेगा और सबसे पहले बात आपको audience retention अपना देख लेना परेगा कि उसमें कितने से कितने उमर के लोग आपकी videos को वाज करते हैं YouTube Studio में जाकर वहाँ से जाके आप डारेक्ट एक ही option को select कर दिजेगा कि not mat for kids तो आपकी जितनी भी सारी वीडियो अभी तक uploaded है या upload होने वाली है वो सारी वीडियो में not mat for kids अल्रेडी हो जाएगा उस एक option से आपको बार-बार setting करने का जरूरत नहीं परेगा और विंदासली आप वीडियो को upload कर सकती हो दोस्तों अगर कुछ भी आपको परिसानी होती है तो आप मुझे comment जरूर करना वहाँ पर हार एक comment को pick करता हूँ और हार एक comment का reply जरूर हर किसी को मिलता है अगर पिश्ची दिएगा लाल बटन पर क्लिक करके जल्दी से सब्सक्राइब कर दिजिए अगर चैनल पर पहली बड़ा है तो और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दिजिएगा क्योंकि ऐसी मेल से वड़ा वीडियो से लाते नाता होता तक लिए जय हिंद वंदे मातरम